Mahabharat के युद्ध में श्री Krishna का गीता उपदेश सबसे बड़ी घटना माना जाता है। स और गीता में कर्म योग जिसे अति महत्वपूर्ण माना गया है, कहा जाता है कि गीता उपदेश को पाँच हज़ार साल हो चुके हैं, फिर भी आज भी कर्म योग हमारे संपूर्ण जीवन को बदल सकता है। केवल इसे सुनने मात्र से बदलाव आते हैं और हमारा कर्म भाव बदल जाता है। चलिए सुनते हैं भगवान श्री Krishna ने arjun को कर्म योग का क्या उपदेश दिया था। भगवान श्री Krishna कहते हैं, कर्म का बंधन अवश्य निर्मित होता है, किंतु कार्य का बंधन निर्मित नहीं होता पार्थ। क्योंकि कर्म और कार्य के बीच क्या भेद है ये जानना आवश्यक है। सभी कर्म कार्य किंतु सभी कार्य कर्म नहीं है। कर्म उस कार्य को कहते हैं जिसके साथ फल की आशा जुड़ी हुई होती है। मनुष्य जब दुख की, संपत्ति, प्रशंसा की आशा रखकर कोई कार्य करता है तो वो कार्य के फल से बंध जाता है। जब किसी कर्म को फल की आशा से किया जाए तो उस सदांतर योग कहते हैं, और जब किसी कर्म को बिना किसी फल की आशा से किया जाए तो उसे निष्काम कर्मयोग कहते हैं। इसी कारण से उसे बार बार जन्म लेना पड़ता है। वास्तव में मनुष्य को कोई कर्म नहीं बांधता, उस कर्म से जुड़ी आशाएं उसे बांधती है। यदि इस युग में तुम्हें विजय होने की आशा है तो पराजित होने पर भीषण दुख होगा और वो दुख तुमसे कोई अन्य कार्य करवाएगा जिसके लिए तुम्हें दूसरा जन्म लेना पड़ेगा। और यदि तुम विजय हुए तो तुम्हारा अहंकार बढ़ेगा और वो अहंकार तुम्हें विश्व विजय के लिए प्रेरित करेगा, तुमसे हत्याएं करवाएगा और उसका पाप तुम्हें बांधेगा। विचार करो, यदि तुम्हें इस युद्ध में ना विजय का मोह और ना पराजय का भय, तो इस युद्ध के अंत में तुम्हें सुख प्राप्त होगा या दुख प्राप्त होगा। तब arjun कहते हैं, ना सुख माधव ना ही दुख, अर्थात तुम्हारा सुख, दुख, हताशा, निराशा, अहंकार युद्ध के कारण नहीं है। युद्ध के साथ तुमने जो आशाएं बांधी हुई है उसके कारण है। क्या ये सत्य नहीं है पार्थ? सुख दुखे समय कृत्वा लाभा लाभो जया जयो ततो युद्धाय युजेष्व नैवं पाप बबाप्सी। अर्थात सुख दुख को समान मानकर लाभ हानि जय पराजय का विचार किए बिना यदि तुम युद्ध करोगे काते तो तुम पाप के भागी नहीं बनोगे। इसी को कर्मयोग कहते हैं। जो सांख्य का ज्ञान प्राप्त कर लेता है वो ये जान लेता है कि वो शरीर नहीं केवल एक आत्मा है, शरीर के भोग और अनुभव को केवल मृत्यु तक अर्थात वास्तविक नहीं केवल माया है। उसके लिए कर्मयोगी बनना सरल हो जाता है। किंतु माधव, यदि कार्य से बंधन निश्चित है तो क्या संसार का त्याग करके संन्यास लेना उचित नहीं? इसी विचार का परिणाम है कि ये युद्ध हो रहा है पार्थ। विचार करो, जब सद्भुगुण से भरे कर्म को जानने वाले लोग कर्मों का त्याग करते हैं तब अधर्म से भरे लोग ही संसार को जला देंगे। यदि महामहिम ने संसार का त्याग ना किया होता तो आज अधर्म इतना बढ़ता ही नहीं, और तुम्हारे पिता ने यदि संन्यास ना लिया होता तो आज भ्राता युधिष्ठिर सुख से राज कर रहे होते और अपनी प्रजा को न्याय और कर्म का ज्ञान दे रहे होते। किंतु दुखदायक बात तो ये है पार्थ की सत्वगुण से भरे मनुष्य ही इस संसार को लाभ दे सकते हैं, किंतु वो ही संन्यास का विचार करते हैं। जैसे जल तो भाप बनकर उड़ जाता है और किचड़ किचड़ वही पड़ा रहता है।
वैसे ही सत्वगुणी सज्जन लोग संसार का त्याग कर देते हैं और तमस से भरे अधर्मी लोग संसार में कार्य करते हैं। इसी कारण से संसार में पाप और अधर्म बढ़ता है, किंतु कर्मयोग इस विचित्र स्थिति से सारे संसार का रक्षण करता है। कर्मयोगी फल की आशा का त्याग करता है, किंतु कर्मों का त्याग नहीं करता। वो इसी संसार में रहता है, संन्यासी की भांति सारे कार्य करता है, किंतु इनमें लिप्त नहीं होता। कर्मयोगी अपनी संतानों से, स्वजनों से, अपनी प्रजा से कोई अपेक्षा या आशा नहीं रखता। स्वयं उसे संन्यास का लाभ होता है, किंतु समाज को संसारी की भांति लाभ देता है। मनुष्य अपने संतानों के सुख के लिए श्रम करता है, माधव निसंतान से सुख की अपेक्षा कैसे रखे? मनुष्य अपनी संतानों के लिए जो भी करता है वो व्यापार है या प्रेम पार? प्रेम माधव। तो अपने कार्यों के लिए फल की इच्छा क्यों पार्थ? भविष्य का लाभ तो व्यापार में देखा जाता है, प्रेम में नहीं। जो मनुष्य अपने संतानों का चरित्र निर्माण उचित रूप से करता है, संतानों के प्रेम और धर्म के संस्कार देता है, उसकी संतानें भी मनुष्य को प्रेम और सुरक्षा अवश्य देती है। संतानों के कर्म, स्वजनों के व्यवहार उनके कर्म है पार्थ, और जब उनके कर्मों पर हमारा कोई अधिकार नहीं होता तो उनसे आशाएं और अपेक्षाएं रखने का क्या प्रयोजन? यदि गहन विचार करोगे पार्थ तो शीघ्र ही ये जान लोगे कि जीवन में ऐसा कोई कार्य नहीं है जिसके साथ आशाएं और अपेक्षाएं जोड़ना अनिवार्य हो। जब सृष्टि ही परमात्मा है और मनुष्य स्वयं परमात्मा का अंश है तो सारे कार्य परमात्मा ही करते हैं। मनुष्य स्वयं कुछ नहीं करता। यही कर्मयोग का मूल सिद्धांत है पार्थ। तुम्हें भी कर्मयोगी बनकर ये युद्ध करना आवश्यक है पार्थ। मैं जैसे हीन गुणों का त्याग करके निर्गुण बन जाओ पार्थ। इस बंध से मुक्त हो जाओ, सदा सत्वबाद परमात्मा में बुद्धि लगाकर कर्तव्य का वहन करते रहो। कुछ प्राप्त करने की इच्छा और कुछ प्राप्त किए हुए का रक्षण करने का विचार त्याग दो पार्थ और अपनी आत्मा को स्वतंत्र करो। स्मरण रहे पार्थ, कर्मण्ये वाधिका रस्ते मा फलेजु कदाचना मा कर्मफल हेतुर्भू माते संघुव कर्मणे। तुम्हारा अधिकार तो केवल कर्म करने का है, फल तो ईश्वर के हाथ में है। इसलिए ना कर्म से भागना उचित है और ना ही कर्म के फल की आशा रखना उचित है। तू फल का त्याग कर, परंतु कर्म का त्याग ना कर, ऐसे कर्मयोगी को कैसे जाना जा सकता है माधव? सुनो पार्थ, जो स्वार्थ से छुटने के लिए भोजन का ही त्याग कर देता है, वास्तव में उसके मन में स्वार्थ की लालसा कभी जाती ही नहीं। उसे दोहरी हानि होती है। एक तो वो निर्बल हो जाता है, जिसके कारण परमात्मा को प्राप्त करने का जो प्रयत्न अनिवार्य है उसे वो नहीं कर पाता, और दूसरा सदा ही उसका मन स्वार्थ की लालसा से भरा रहता है। इसलिए भोजन का त्याग करने से उत्तम है स्वार्थ की लालसा का ही त्याग कर दिया जाए। कर्मयोगी अपने मन की सारी लालसाओं को खींच लेता है। जीवन को कर्तव्य मानकर कार्य अवश्य करता है, किंतु उन कार्यों से जुड़ता नहीं, और पार्थ जो व्यक्ति अपने कार्यों से आशाएं और इच्छा नहीं रखता उसी के कार्य पूर्ण होते हैं। सिर्फ असफलता से दुखी होकर जिसका मन रोता नहीं, एक सफलता से आनंदित होकर जो स्वयं को सर्वश्रेष्ठ नहीं मानता, उसी ही व्यक्ति को कर्मयोगी कहते हैं, और ऐसा व्यक्ति जीवन में बार बार सफल होता है।
ध्यायतो विषयान संगस्ते सुप्रजायते संगात संजारते कामा कामात क्रोधो विजायते। क्रोधात भवति सन्मोह सन्मोहात स्मृति दिद्गम स्मृति हिंसा बुद्धि नाशो बुद्धि नाशार्थ प्रजस्यति। फल की आशा से कामना प्रकट होती है और कामना का तो स्वभाव है असंतुष्ट रहना। असंतोष से क्रोध उत्पन्न होता है और क्रोध से मोह जन्मता है। मोह के कारण व्यक्ति आचार और व्यवहार का ज्ञान ही भूल जाता है। ज्ञान के जाने से बुद्धि चली जाती है। अनुचित प्रकार के कार्य होने लगते हैं और समाज ऐसे व्यक्ति का शत्रु बन जाता है और अंत में ऐसे मनुष्य पूर्णतः पतन हो जाता है। जैसे भ्राता दुर्योधन उनके सेनापति महामहिम उनके ही शत्रु है और तुम्हें विजय का आशीर्वाद दिया है। पार्थ कर्मयोग ब्रह्म विद्या का दूसरा चरण है। परमात्मा में अपनी बुद्धि स्थिर करो, स्वयं को आत्मा जानो, मिथ्या बंधनों से मुक्त हो जाओ और फल की आशा का त्याग करके केवल कर्म करते रहो। दोस्तों, माना जाता है कि यदि आंख बंद करके कर्म योग को बार बार सुना जाए तो हमारा कर्म उत्तम हो जाता है। दोस्तों, आपका क्या मानना है भगवान krishna के इस उपदेश के बारे में हमें जरूर बताएं। आगे हम कोशिश करेंगे भगवान श्री krishna के गीता उपदेश में दिए अन्य योग के बारे में आपको विस्तार से सुनाएंगे। वीडियो पूरा सुनने के लिए धन्यवाद। यदि आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्त मित्र को भी शेयर कीजिए, उनके जीवन भी बदल जाएगा। अभी आपका धन्यवाद जरूर करेंगे। ऐसी रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।